गाईज हम सबके फेवरेट यूट्यूबर भूवन बाम एक बार फिर से अपनी नई सीरीज धिंडोरा को लेकर चर्चा में हैं और अगर आपने गोर किया हो तो इस सीरीज के थर्ड एपिसोड में एकी फ्रेम में भूवन बाम के पांच करेक्टर दिखाए दे रहे हैं और मज़े की बात ये है कि उस पूरे सीन को एकी शॉट में फिल्माया गया है पर सवाल ये उठता है कि भूवन बाम तो एकी है फिर उनके पांच करेक्टर एकी फ्रेम में एकी शॉट में कैसे फिल्माये गये क्या आप जानते हैं ये कैसे पोसिबल हुआ चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर motion rig technology का use किया गया है जिससे आप एकी परसन के अलग-अलग करेक्टर को एकी फ्रेम में एकी शॉट में फिल्मा सकते हैं गाइस क्या आपने भी डिंडोरा का ये सीन देखा है कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा गाइस पाकिस्तान का खैबर पक्तून खवा इलाका ये वो इलाका है जो की आतंकवाद और चरम पन्ती ताकतों से घिरा हुआ है मगर इस हिस्से में एक ऐसी चीज है जिसके बारे में शायद बहुती कम लोग जानते हैं पाकिस्तान का खैबर इलाका बहुमुल्य गुलाबी पुखराज यानि की पिंक टोपाज से भरा पड़ा है यहाँ पर मिलने वाला पुखराज इतना जादा कीमती है कि इसकी 10 ग्राम की कीमत करोडो रुपियों में है गाईज पाकिस्तान इस इलाके का इस्तमाल क्यों नहीं कर पा रहा है ये तो आप समझी गए होंगे लेकिन फिर भी इसे आप कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा गाईज आईफोन 13 प्रो मेक्स को लौंच हुए एक कुछी दिन हुए है और इसका इस्तमाल लोग जनरली मोबाइल के तोर पर तो करी रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ डॉक्टर्स भी इसे खरीद रहे हैं और वो सिर्फ बात करने के लिए नहीं बलकि इलाज करने के लिए जी हाँ गाईज अब ठीक सुन रहे हैं क्योंकि इसके कैमरे की क्वालिटी इतने अच्छी है कि ये अपने मेक्रो मोड में आई कैप्चर करके शार्प डिटेल्ड इमेज कैप्चर कर सकता है जिसकी सहायता से डॉक्टर आसानी से इलाज कर सकते हैं क्रिकेट वर्ड कप के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ जब टीम इंडिया को पाकिस्तान से हार का सामना करना पड़ा और उसके बाद सोशल मेडिया पर फैन्स ने जम कर अपनी नाराजगी दिखाई और तोर फैन्स ने टीम इंडिया के तेज गेंद बाज मोहम्मद शम वह एक चैंपियन है और जो भी भारत की कैप पहनता है उसके दिल में भारत किसी भी ओनलाइन उपद्रवी से अधिक होता है हम आपके साथ हैं शमी अगले मैच में जलवा दिखा दो ये था सैवाग का जबाब गाइस दुबई में T20 वर्ड कप को और भी जादा लोक प्रिय बनाने के लिए वहाँ पर एक विशाल बैट को तयार किया गया है जो की 10 मंजिला इमारत के बराबर है और सबसे बड़े बल्ले के तोर पर गिनिस बुक को वर्ड रिकोर्ड में शामिल होने की दोड में शु गया है गाइस आपको इतने बड़े विशाल का बल्ले को देख कर कैसा लगा और क्या आप पर भी T20 वर्ड कप की खुमारी सिर चड़कर बोल रही है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे इमेजिंग वीडियो के लिए शेयर सब्सक्राइब एं लाइक मिलते अग अगली वीडियो में